Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस निकले हैं पटवारी, ज़िलादार, इरिगेशन बुकिंग क्लर्क्स के लिए, उसके लिए आप ऑनलाइन रजिस्टर कैसे करेंगे, क्या प्रोसेस है जो आपको जानना ज़रूरी है वाइल रजिस्ट्रेशन, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपने अपलोड करने हैं वाइल फिलिंग द फॉर्म। ये सारा जो प्रोसेस है आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, उसके लिए अगर आपने एडवर्टाइजमेंट चेक करनी है, यहाँ जो ये वेबसाइट है triple S B dot Punjab dot G O V dot in, आप इस वेबसाइट पर चले जाइए और यहाँ से एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करके आप एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट का मैंने एक वीडियो पहले से अपलोड किया जिसमें मैंने सारे डिटेल में सारा कुछ बताया कि क्या क्या डेट्स वगैरह, क्या फीस स्ट्रक्चर है, सब कुछ मैंने उसमें बताया। तो उसमें हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन पर चलते हैं। तो यहाँ पर टॉप पे लिंक है ऑनलाइन एप्लीकेशन, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज खुल जाएगा, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन एडवर्टाइजमेंट सौ ऑन, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपका ये पेज आ जाएगा। ये इंस्ट्रक्शन है आपकी अप्लाई करने से पहले, वही बताया गया कि आपकी जो डेट है रजिस्ट्रेशन 14 है, फिलिंग की लास्ट डेट 11 था और फीस की लास्ट डेट है जो वो है आपकी फिफ्टीन ऑफ फेब। बाकी इसमें बताया गया आपकी स्कैन फ़ोटोज़ वगैरह होनी चाहिए, टेंथ का आपका पंजाबी मार्कशीट होनी चाहिए, क्वालिफाई मार्कशीट होनी चाहिए। तो ये सारा आप यहाँ से देख लीजिए। और जो आपके फ़ोटो के फॉर्मेट्स हैं वो आपके इन फॉर्मेट्स में होने चाहिए, उनका साइज़ हंड्रेड के बी से बिलो चाहिए। कैंडिडेट शुड नोट दैम कि उनका नाम, father name, date of birth और कैटेगरी एक बार उन्होंने फिल कर दी, बाद में इसमें एडिटिंग वगैरह नहीं होगी। तो बाकी आप ये गाइडलाइंस वगैरह रीड कर लेना। यहाँ और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो, जो इन्होंने अपडेट की है, on third day after submitting the application form the candidate shall deposit by logging into the online application portal after eleven A M. तो आप थर्ड डे इसको फिल करेंगे, टाइमिंग इलेवन ए एम रहेगी। जैसे यहाँ पर बताया गया, फ़ीस का मैंने आपको बता ही दिया है, फिफ्टीन फेब ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। तो ये गाइडलाइंस वगैरह देख लीजिए आप। In case the candidate fail to deposit the fee, application shall stand automatically cancel, rejected, shall not be considered for further processing. अगर आपकी फ़ीस वगैरह आपने डिपॉजिट नहीं की तो आपका ये जो फॉर्म है ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये सारा कुछ आप देख लेना। अब हम देखते हैं पूरा प्रोसेस। आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, जो मैंने आपको गाइडलाइंस बताई वही है। आपका पॉपअप आएगा, आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपका ये एक ब्लैंक फॉर्म आ जाएगा यहाँ पर, जिसमें आपने अब फिलिंग करनी है। इसको ध्यान से देख लीजिएगा, मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ सो that आपको क्लैरिटी हो जाए। This one post applied for हमने फिल करनी है पटवारी रेवेन्यू की, आप इस पर क्लिक करेंगे। सबसे जो पहली प्रेफरेंस है वही आपकी पोस्ट को दी जाएगी, बाकी ना भी फिल करें चलेगा, आप फिल करना चाहते हैं फिल कर भी सकते हैं। जो आपके ये जो स्टार वाले सिंबल्स हैं इंपॉर्टेंट है, बाकी पोस्ट को आप रहने भी दे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलेगा वो। आपका नाम आएगा, आपके फादर्स नाम आएंगे यहाँ पर, जो भी आपके फादर का नाम है, मदर्स नेम आएगा। उसके बाद आपका जेंडर आएगा, मेल है फीमेल है, और यहाँ पर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर वगैरह या ऐसा कुछ नहीं है, दो ही इन्होंने यहाँ पर ऑप्शंस रखे हैं। मैरिटल स्टेटस आएगा, सिंगल है, मैरिड है, और यहाँ पर इन्होंने और अपडेशन नहीं की, मैरिड है, डिवोर्स है, वो ऐसा कुछ नहीं इन्होंने यहाँ पर दिया, जबकि जो उन्होंने एडवर्टाइजमेंट दिया उन्होंने उसमें काफ़ी कुछ दिया गया है। कैटेगरी बड़े ही ध्यान से आपने चूज़ करनी है, बिकॉज कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर होगा। तो मैं जैसे जनरल से बिलोंग करता हूँ तो मैंने जनरल फिल किया। आपका डेट ऑफ, सबसे पहले आपकी नेशनलिटी आएगी, फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी। डेट ऑफ बर्थ भी आपने बड़े ध्यान से चूज़ करनी है, जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, बिकॉज इनका करेक्शन पैनल ओपन नहीं होता। मैं यहाँ पर एक चीज़ फिर से बोल रहा हूँ, इनका करेक्शन पैनल ओपन नहीं होता, तो इसको फिल करने के लिए बड़े ही ध्यान से आपने ये फिल करना है। ईमेल आईडी और ये कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है आप इन ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आईडी प्रूफ क्या आपने फिल किया, आधार कार्ड फिल कर दीजिए, तो है ही यहाँ पर आधार कार्ड है, अदर प्रूफ कोई नहीं है। उसके बाद आप पर कोई केस वगैरह तो नहीं चल रहा, तो ये सारी डिटेल्स वगैरह क्या आप आगे पहले से ही किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं तो उसकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग आपको देनी होगी। फिलहाल इनमें से हमारा कोई नहीं है तो हम नीचे जाते हैं। डिसमिस्ड फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस आपको किया गया नहीं किया गया, तो यहाँ पर आपका नो ही रहेगा, सिर्फ एक में आपका यस आएगा। पंजाबी पास एट टेंथ लेवल और इक्विवेलेंट, तो उसके लिए यहाँ पर आप यस करेंगे, इसको नो मत करिएगा। आपका एड्रेस आ जाएगा, आपकी डिस्ट्रिक्ट आ जाएगी और उसके बाद आपके एरिया का पिन कोड आ जाएगा। अगर आपका जो परमानेंट एड्रेस है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, तो आप इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन फिल करनी होगी, कौन से बोर्ड से आपने किया है और कितने आपने मार्क्स गेट किए, कितने में से किए और आपकी परसेंटेज, और जो आपका डिग्री मोड था वो कौन सा था इन तीनों में से। फ़िलहाल ज़्यादातर टेंथ और प्लस टू रेगुलर ही होती है, और बाकी अगर आपने प्राइवेट या डिस्टेंस किया उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। ऐसे ही आप चूज़ करेंगे अपना ट्वेल्थ का जो भी आपका बोर्ड था वो आप करेंगे। उसके बाद यहाँ जितने आपके मार्क्स आए वो फिल कर देंगे, उसके अकॉर्डिंग आपकी परसेंटेज आ जाएगी। मार्क्स वगैरह बड़े ही ध्यान से आपने चूज़ करना, अदरवाइज़ प्रॉब्लम आ सकती है आपको बाद में। तो ये प्रोसेसिंग बड़े ही ध्यान से आपने करनी है। नेक्स्ट आपने ग्रेजुएशन की डिटेल्स फिल करनी है, क्या आपने किया। और इसमें देखिए अगर आप पटवारी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कंप्यूटर इसमें कोर्स भी मांगा गया है आपका 120 ये आपका आर्ट्स का होगा, तो उसको आपने देख लेना है। अगर आपके पास नहीं है पंजाबी और ये computer course, you are not eligible. ऐसे ही पोस्ट मत फिल कर देना। सबसे पहले आपका जो भी पूरा एक एडवर्टाइजमेंट है इनका, उसको प्रॉपरली रीड करिएगा। बाकी जो मेन चीज़ें हैं मैं सारी आपको बीच बीच में बता ही रहा हूँ।
तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है डिग्री मोड आपका कौन सा था, रेगुलर था, प्राइवेट था, कौन सा था। तो आप ज़्यादातर रेगुलर ही करते हैं। ग्रेजुएशन में हो सकता है आपका अगर कोई जॉब वगैरह करता है आफ्टर प्लस टू तो उसका ये मोड हो, अदरवाइज़ रेगुलर ही होते हैं। मार्क्स वगैरह बड़े ध्यान से चूज़ करने हैं, ईयर बोर्ड बड़े ही ध्यान से यूज़ करना है। यहाँ पर देखिए मैंने गलती कर दी, ग्रेजुएशन सीबीएसई नहीं करवाती, उसके लिए ये मेरी यूनिवर्सिटी पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ थी। आपकी पीटीयू है, उसके बाद या आपकी अदर कोई भी यूनिवर्सिटी है उसके अकॉर्डिंग आप फिल कर सकते हैं। तो ये बड़े ही ध्यान से आपने चूज़ करना है। उसके बाद यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक करके अपनी डिटेल्स को आपने सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपका देखिए यहाँ यहाँ आ रहा है डुप्लीकेट एप्लीकेशन फाउंड, तो उसके लिए हम थोड़ी सी इसमें एडिटिंग कर देते हैं। अगर ऐसा आ रहा है, बिकॉज मैंने एक पहले भी फॉर्म फिल किया था, तो हम लिटिल बिट डिटेल्स अपडेट कर लेते हैं। फिर से एक बार सेव करके देखते हैं। सो उसमें लिटिल बिट आप चेंजेस कर देना तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। ये देखिए, तो ये हमारी सबमिशन होगी फॉर्म की। अब नेक्स्ट पेज आएगा आपका कि आपने इसमें अपनी इमेज, मीन टू से आपकी फ़ोटो, साइन, टेंथ की मार्कशीट और आपकी क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में आपके इसका ग्रेजुएशन का आएगा सर्टिफिकेट, वो आप अपलोड कर देंगे। अगर नहीं पता लगता, जब आप इंस्ट्रक्शंस रीड करते हो उसमें ये सारे आपको बताया गया कौन कौन से फिल करने हैं। तो सबसे पहले हम यूज़र इमेज यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। This one is the user image. उसके बाद यूज़र के साइन चाहिए, हम साइन अपलोड कर देते हैं। तो ये मेरे पास डमी एंट्री है तो उसमें सर्टिफिकेट्स वगैरह नहीं अपलोड कर रहा, जस्ट आपको एंट्रीज बता रहा हूँ आपने कैसे करनी है। लेकिन अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो बड़े ही ध्यान से आपने ये जो आप यहाँ पर फिलिंग कर रहे हैं बड़े ही ध्यान से करनी है। तो मैं टेंथ में ये फिल कर रहा हूँ और क्वालिफिकेशन में मैंने ये फिल कर दिया। तो अगर आपका साइज़ हंड्रेड के बी से अबव हुआ किसी भी आपकी ये जो डॉक्यूमेंट का, तो आपका ये अपलोड नहीं होगा। ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, इसको आप संभाल कर रख लीजिएगा। कई बार आपको मैसेज नहीं आ रहा इनका, बिकॉज मैंने कल भी एक फॉर्म अप्लाई किया था तो उसमें ना ही कोई मैसेज आया ना ही कोई मेल आई। तो ये सब कुछ आप करके इसमें अपलोड पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये जो डॉक्यूमेंट है आपके अपलोड हो जाएंगे। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया है कि two steps of application for registration number this one are complete. Two steps हो गए। Please verify the application details before submitting it. Before submission you are allowed to update the application form, except उसमें क्या नहीं कर सकते, name, father name, date of birth, category आप चेंज नहीं कर सकते। आफ्टर सबमिशन आप कोई भी इसमें एडिटिंग नहीं कर सकते। तो वेरीफाई एंड एडिट सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर कोई भी मिस्टेक है तो आप उसको ठीक कर लीजिए। अगर आपका, जैसे मैंने आपके फॉर्म फिल किया था, डुप्लीकेट एंट्री आ गई थी, अगर आपका भी ऐसा कुछ आ रहा है तो आप मुझसे कांटेक्ट करके अपनी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ले सकते हैं। हमारे थ्रू फॉर्म फिल करवाना चाहते हैं घर बैठे ही, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मैं आपको फर्दर प्रोसेस बता दूंगा, वहाँ से अपना जो फॉर्म है हमारे थ्रू भी फिल करवा सकते हैं। सो उसमें ये सारी आप डिटेल्स वगैरह चेक कर लीजिए। अगर सब कुछ डन है, चेक बॉक्स पे क्लिक करके आप यहाँ पर करेंगे फाइनल सबमिट। सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहाँ ध्यान से, अगर आपने एक बार सबमिशन कर दी, अब इसमें आप कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते। एक बार आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो गया, आप name, father's name, mother's name, date of birth और उसके बाद आपका जो कैटेगरी है उसके आप बीच में मॉडिफिकेशंस नहीं कर सकते। बड़े ही ध्यान से आपने फिल करना है। उसके बाद ओके कर दीजिए। ये हमारा जो फॉर्म है फाइनल सबमिट हो गया। अब आपका इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है your application form with registration number this one has been submitted, please log in on third day to fees report. अब आप क्या करेंगे, तीसरे दिन लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपका एक फ़ीस का लिंक आएगा और उस लिंक की हेल्प से आप क्या करेंगे, अपना लॉगिन करके चलान वगैरह जो भी आएगा, ऑनलाइन फ़ी का को जाएगा स्ट्रक्चर वगैरह, उसका आप ऑनलाइन पे कर देंगे। और फर्दर प्रोसेस में आपको तब बताता हूँ कि आपने ये कैसे करना है। तो एक बार लॉगिन करके भी देख लेते हैं। अगर आपने लॉगिन करना है, एक बार लॉगिन करके देख लीजिए आपका लॉगिन होता है कि नहीं होता है। इसको मैं एक बार यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से मैं फिर से इसको क्लिक करता हूँ लॉगिन करने के लिए। नीचे आप जाएंगे, जब आप थर्ड डे लॉगिन करेंगे, यहाँ पर देखिए आ रहा है अपलोड साइन प्रिंट बैंक चलान, ओके कर दीजिए। वैसे इन्होंने जो एक एडवर्टाइजमेंट दिया उसमें इन्होंने ऑनलाइन फ़ीस बताई गई है, लेकिन यहाँ चलान के लिए बोल रहे हैं। मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर फिल किया और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ जो था वो मैंने फिल कर दिया, जो हमने फिलिंग की थी। तो देखिए जब मैंने लॉगिन किया तो हमारा सेम एप्लीकेशन नंबर ही यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। क्यों हो रहा है? बिकॉज हमने थर्ड डे लॉगिन करना है, यहाँ दिया भी गया है फ़ीस के लिए। और इसमें कोई भी आपकी रिकवरी वगैरह नहीं होती। रिकवरी मीन टू से कि जैसे आपने एक बार फॉर्म फिल कर दिया और आपको आपका जो एप्लीकेशन नंबर याद नहीं है तो आपकी रिकवरी नहीं होती। इसमें मैं आपको पहले ही बता दूं, रिकवरी प्रोसेस कोई नहीं है इनकी। ये मैंने सारा जो चीज़ें हैं प्रैक्टिकली करके देखी हैं। रिकवरी प्रोसेस के लिए आपको सीधा बोर्ड ही जाना होगा। कौन सा बोर्ड है इनका वो आप यहाँ PSSSB की जो ऑफिशियल साइट है वहाँ से आप इनका पूरा एड्रेस वगैरह देख के वहाँ विजिट करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं बड़े ही ध्यान से करनी है, कोई मिस्टेक मत करिएगा। करेक्शंस वगैरह इनकी तो भूल ही जाइए, कभी होती भी हैं, तो इसलिए कोई भी मिस्टेक मत करिएगा। काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स बहुत मिस्टेक्स कर देते हैं, जेंडर गलत हो गया, जल्दी जल्दी में आपने गलती कर दी, बहुत टाइम पड़ा है। लास्ट डेट इलेवेंथ ऑफ फरवरी है, टुडे इज़ फिफ्टीन जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, अभी पूरा नियर अबाउट आपके पास ट्वेंटी प्लस डेज़ पड़े हैं, तो उसके लिए प्रॉपरली करिए। कोई भी प्रॉब्लम आती है कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। वीडियोज़ अच्छी लगती हैं ज़रूर वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया, और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए for future updates. So thank you for friends for watching this video.